देखो धीरे धीरे हवा जो है वो भर भी रहा है, आप यहाँ पे गौर करते जाओ, ठीक है। फ्रेंड्स, चैनल पे अभी इस ब्रांड New Bike का गिव अवे चल रहा है। Bike कौन सी है, गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करना और विनर कब अनाउंस होगा, इसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बनाया है। इस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है। वीडियो को देख के आप ये जो गिव अवे यहाँ पे जरूर से पार्टिसिपेट कर ले। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends देखो, जब भी हम अपने Bike, Scooter, Scooty इन सब के साथ लॉन्ग राइड करते हैं, लंबी जर्नी करते हैं, या फिर जो ट्रैफिक वाला भीड़ भाड़ वाला एरिया है वहाँ पे लगातार Riding करते रहते हैं, या कई बार जब हम रफ रोड पे चलाते हैं, उबड़ खाबड़ वाले रास्ते में चलाते हैं, तो अक्सर जो है फटीक सा महसूस होता है, थकान महसूस होता है, बैक पेन करने लगता है, पीठ में दर्द होने लगता है, बट में पेन होने लगता है, बम में हमारे दर्द होने लगता है। तो देखो ये जो प्रॉब्लम है इसे छुटकारा पाने के लिए एक प्रोडक्ट है जिसकी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। फ्रेंड्स देखो, ये है Air Cushion Seat और ये जो Air Cushion Seat है ये बहुत ही कमाल के एयर सस्पेंशन टेक्नोलॉजी के साथ आता है। वैसे ये जो एयर सस्पेंशन टेक्नोलॉजी है, ये जो शीट है, ये किस तरह से काम करता है, ये फायदेमंद है कि नहीं है, ये तो आपको वीडियो में आगे मालूम चल ही जाएगा। लेकिन उससे पहले मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बिल्कुल नहीं है। छः महीने पहले मैं दिल्ली गया था, वहाँ पर मैंने एक शॉप से अपने लिए Riding Gear खरीदा था, वहीं उस दुकान से ही मैंने ये वाला जो Air Cushion Seat है उसे खरीदा था। पिछले छः महीने से मैंने यूज़ कर रहा हूँ, अपने अलग अलग गाड़ियों में यूज़ कर रहा हूँ। ये एक यूनिवर्सल प्रोडक्ट है तो बहुत आसानी से अलग अलग Bike, अलग अलग Scooter, Scooty में ये फिट हो जाता है, तो फिटमेंट का दिक्कत नहीं है। तो मुझे लगा कि इसकी जानकारी कम से कम आपके साथ शेयर करनी चाहिए। देखो यूज़ करना नहीं करना वो तो आप पे डिपेंड करता है, आपका रिक्वायरमेंट क्या है, लेकिन इस तरह का प्रोडक्ट मार्केट में मिलता है, कम से कम इसकी जानकारी तो आपको होनी चाहिए। तो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। वैसे ये ऑनलाइन भी मिल जाता है, इसका जो लिंक है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दूंगा, तो आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हो। वैसे ये जो Air Cushion Seat है, इसके अलावा जो मैंने मोटो व्लॉगिंग के लिए जितने भी गियर्स का यूज़ करता हूँ, जो अलग अलग इक्विपमेंट्स का यूज़ करता हूँ, मैंने इसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाया है। इसके अलावा जो Helmet में एलईडी लाइट लगता है, जिससे बहुत हद तक रात में जो Riding है वो बहुत हद तक सेफ हो जाती है। इसके अलावा जो Shoe Protector होता है जो कि जूतों को हमारे गंदा होने से बचा देता है। इसके अलावा जो डिस्क लॉक जो कि डिस्क ब्रेक में लगता है। इसके अलावा जो लीवर लॉक होता है जो कि हमारी Bike Scooter के जो लीवर्स होते हैं, ब्रेक लीवर, क्लच लीवर, इनमें लगता है। इसके अलावा जो Wireless GPS ट्रैकिंग डिवाइस होता है, इसके अलावा जो वायर्ड जीपीएस ट्रैकिंग डिवाइस होता है, टू व्हीलर में जो हम लोग OBD Scanner को यूज़ करते हैं। इसके अलावा जो Riding Gears का मैं Riding के वक्त जितने भी हमारा जो Riding Jacket हो गया, या जो मैं Knee Guard का यूज़ करता हूँ, Riding Shoe का यूज़ करता हूँ, Helmets का यूज़ करता हूँ, ग्लव्स का यूज़ करता हूँ, इन सब के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। साथ ही हर एक अलग अलग जो प्रोडक्ट है उसका भी लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दूंगा, ताकि अगर आपको जरूरत है तो आप उन्हें भी चेक कर सकते हो। चलिए फटाफट से ये जो हमारा Air Cushion Seat है, चलिए इसे किस तरह से यूज़ करना है, इसमें क्या खास है, आइए मैं आपको वो बता देता हूँ।
अब फ्रेंड्स आप देखो यहाँ पे ये हमारा Air Cushion Seat. सबसे पहले आप जूम करके यहाँ पे देखोगे, नज़दीक में देखो आप यहाँ पे, यहाँ पे क्या है कि सॉफ्ट फैब्रिक का यूज़ किया गया है। जस्ट इसके पीछे मैं आपको दिखाऊंगा कि डॉटेड दिया गया है यहाँ पे ग्रिप, ताकि जो हमारा सीट है उसके साथ अच्छा बेहतर ग्रिप हमें मिल जाए। अब देखो इंटरेस्टिंग बात क्या है, ये जो चेन है मैं इसे खोल के दिखाता हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है। आप देखो, आप इसके अंदर में देख रहे हो जो बेसिकली ये एयर के सेल्स है, आप बहुत बोल सकते हो कि एयर के कंपार्टमेंट है। इस तरह से अंदर में टोटल यहाँ पे तेरह इस तरह के जो एयर सेल्स है उन्हें दिया गया है। यहाँ पे आप देखो, ठीक है, आप देख लो यहाँ पे एक नोजल सा दिया गया है एयर को फिल करने के लिए, हवा भरने के लिए। अब आप सोचोगे कि भाई हवा को कैसे भरना है, ये बहुत ही ज़्यादा ईजी और आसान यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे आप देखो ये चेन है, मैं इसे खोल लेता हूँ, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे एक एयर पंप सा दिया गया है। अब देखो फिलहाल मैं आपको शुरू में दिखा दूं कि आप देखो यहाँ पे कोई भी हवा फिलहाल यहाँ पे नहीं भरा हुआ, ठीक है, एयर नहीं भरा हुआ। तो जस्ट आपको करना क्या है कि एयर को फिल करने के लिए एयर को पंप करना होगा यहाँ पे, जस्ट इस तरह से। मैं यहाँ पे लेकर दिखा देता हूँ आपको, ठीक है, यहाँ पे लिया, आपको आवाज़ भी सुनाई दे रहा है। देखो धीरे धीरे हवा जो है वो भर भी रहा है, आप यहाँ पे गौर करते जाओ, ठीक है, ठीक है, मैं भर दिया। अब देखो कितनी आसानी से और कितनी जल्दी एज पर रिक्वायरमेंट आप भर सकते हो कि आपको कितना रिक्वायरमेंट है। वैसे मैं आपको रिकमेंड करूँगा कभी भी पूरा फुल्ली मत भर देना, थोड़ा सा आप रखना, अराउंड एट्टी परसेंट भरा होगा तो ठीक है, ये प्रेस होना चाहिए। तो देखो इस तरह से यह जो हमारा सारा का सारा जो एयर सेल्स है ये यहाँ पे हवा भरा गया, ठीक है। मैं इसे बंद कर देता हूँ, ओके, मैं इसके अंदर में इसे डाल देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे चैन लगा देते हैं, ओके, ये लग गया है। तो सिंपली यहीं से आप प्रेस करके इस तरह से ही प्रेस करके आप जो हवा है उसे भर सकते हो। अब यहाँ पे मैं शुरू बता दूं कि अगर आपको जो एयर है इसे बाहर निकालना है, ठीक है, तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पे ये वाला जो बटन देख रहे हो आप, जस्ट आप सुनना है यहाँ पे, ठीक है, इसे आपको दबाना है और जो हवा है वो इसके अंदर से बाहर निकल जाएगा। फिलहाल अभी हवा जो है वो भरा हुआ है, ठीक है। तो देखा आपने कितना आसानी से, ठीक है, मैंने इसे प्रेस किया, आप देखो यहाँ पे आप, ठीक है, और थोड़ा बहुत प्रेस करके यहाँ से इस तरह से हम हवा को निकाल देंगे। तो इस तरह से बहुत आसानी से ये जो है हवा इसके अंदर से निकल जाएगा। जस्ट ये पे बटन दिया गया यहाँ पे, ठीक है। एक मैं इसे बंद कर देता हूँ। अब यहाँ पे पीछे मैं आ जाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देखो दो अलग-अलग स्ट्रैप से यहाँ पे दिए गए हैं। ये हमारा जो सीट है, ओरिजिनल जो सीट है Bike का, Scooter का, उसके साथ अटैच होने वाला है। सिंपली यहाँ पे जो हुक सा दिया गया है, तो हुक को निकालना भी बहुत आसान है। जस्ट मैं क्या करूँगा, इससे जो आप यहाँ पे देख लो, इसे मैं प्रेस करूँगा, यहाँ पे प्रेस करूँगा, ये बाहर निकल गया। तो इस तरह से आप जो चारों यहाँ पे दिया गया है हुक अटैचमेंट, इसे निकाल सकते हो। और ये एडजस्टेबल है, तो इसका अपना जो साइज सीट का उसके अकॉर्डिंग आप इसे कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। ये आपका रिक्वायरमेंट है, उस पर डिपेंड करता है कि आपके साथ लेंथ क्या रखना चाहते हो, इसके अकॉर्डिंग आप कर लोगे। अब इसे किस तरह से सीट पे लगाना है, चलिए मैं आपको वो बता देता हूँ।
अब फ्रेंड देखो ये जो हमारा Air Cushion Seat है वो हमारा जो मेन सीट है उसमें देखो आप कुछ इस तरह से यहाँ पे ये लगने वाला है। अब मैं इसे लगा के भी आपको दिखा देता हूँ। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, जो सीट है इसे खोल लेता हूँ। देखो सीट ये बाहर निकल गया है। अब बेसिकली हमें करना क्या है, बहुत ज़्यादा सिंपल है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये सीट हमारा कुछ इस तरह से लगने वाला है, तो मैं इसे पीछे करके आपको दिखा देता हूँ। ओके, तो बेसिकली हमारा ये जो पहला स्ट्रैप है, ये वाला जो स्ट्रैप देख रहे हो आप, ये यहाँ पे जो Air Cushion Seat देख रहे हो इसका ये वाले पॉइंट के साथ जाएगा। और इसका हमारा जो दूसरा स्ट्रैप है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। ठीक है, ये दूसरा जो स्ट्रैप है वो कुछ इस तरह से यहाँ में हमारा जो अलग से यहाँ पे जो हुक सा दिया गया है इसमें लगने वाला है। तो बेसिकली हमें जो क्रॉस है इस तरह से लगाना है। क्रॉस लगाने से फ़ायदा ये हो जाता है कि जो हमारा Air Cushion Seat है वो मेन सीट के साथ ज़्यादा बेहतर तरीके से अटैच हो जाता है। पहले मैं क्या करता हूँ, इसे यहाँ पे लगा लेता हूँ। तो देखो जो दोनों स्ट्रैप यहाँ पे दिया गया है फिटिंग के लिए वो मैंने यहाँ पे लगा लिया। आप इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इसे अपना टाइट वगैरह भी कर सकते हो। अगर आपको और टाइट करना है, अगर आपको ढीला लग रहा है तो बहुत आसानी से आप यहाँ पे इसे, ठीक है, जितना मर्जी उतना टाइट कर सकते हो। अब देखो ये अच्छी तरह से फिट हो गया। मैं इसे लगा के भी दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, अब देखो ये यहाँ पे फिट हो गया है। एज पर रिक्वायरमेंट आप इसे टाइट कर सकते हो। ये अच्छी तरह से यहाँ फिट हो गया। एक बार जब ये आपके Bike या Scooter में जो हमारा सीट इसमें लग गया तो आप बैठे बैठे भी बहुत आसानी से इसे चाहे तो इन्फ्लेट भी कर सकते हो, हवा को भर सकते हो, चाहो तो हवा को निकाल भी सकते हो बैठे बैठे। तो इस तरह से ये फिट हो गया। सेम इसी तरह से आप चाहो तो अपना जो Scooter है Scooty में सेम इसी तरह से इसे फिट कर सकते हो। चलिए अब मैं आपको इस Air Cushion Seat का जो सिटिंग एक्सपीरियंस है और जो Riding एक्सपीरियंस है वो बता देता हूँ। फ्रेंड्स अब आप देखो ये जो सीट है मैंने यहाँ पे लगा दिया अच्छी तरह से, ठीक है, ये टाइट हो गया। अब यहाँ पे आप देखो कि जो कंपार्टमेंट्स हैं इनमें ऑलरेडी जो एयर है, हवा है, वो भरा हुआ है। चलिए अब मैं क्या करता हूँ कि आपको जो मेरा एक्सपीरियंस है, सबसे पहले सिटिंग एक्सपीरियंस बताता हूँ कि बैठने के बाद कैसा फील हो रहा है। ओके, तो एक बात तो मैं कहना चाहूँगा कि देखो बैठने के बाद कुछ इस तरह से फील हो रहा है कि जैसे कोई हवा का गुब्बारा होता है, एयर बबल वगैरह है, उस तरह का फील हो रहा है। तो नो डाउट बैठने में तो चलो अभी तक कंफर्टेबल है, ठीक है, लेकिन मेन डिपेंड करता है कि जब हम लोग राइड करेंगे, जब Riding करेंगे उस वक्त में ये कंफर्टेबल है कि नहीं है, इससे किसी तरह से कोई परेशानी होती कि नहीं, या फिर कितना कंफर्ट प्रोवाइड करता है। चलिए अब मैं आपको वो Riding करके बता देता हूँ।
अब फ्रेंड्स अगर Riding एक्सपीरियंस की बात की जाए तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया कि पिछले छः महीने से मैं इस Air Cushion Seat को यूज़ कर रहा हूं, तो मैंने अपने कई अलग-अलग बाइक्स में और स्कूटर्स में भी इन्हें यूज़ किया है। मैंने कई सारे लॉन्ग राइड्स भी इनके साथ किए हैं। देखो मैं आपको बताना चाहूँगा, फैक्ट तो ये है कि जब आप इन्हें पहली बार यूज़ करते हो तो शुरुआत में थोड़ा टाइम लगता है। शुरुआत में आप मान लो सौ से लेकर डेढ़ सौ किलोमीटर तक जब आप चलाओगे इन Air Cushion Seat को लगा के, तो उसके बाद आप ये जो Air Cushion Seat है उनके साथ यूज टू हो जाओगे, क्योंकि इन जनरल हमें आदत होता है अपने नॉर्मल सीट के साथ, सीट के ऊपर में कुछ भी नहीं रहता और हमें उस तरह का आदत होता है। लेकिन जब आप इन Air Cushion Seat को लगा लेते हो, उसके बाद Riding करते हो, तो मैंने आपको बताया कि सौ से डेढ़ सौ किलोमीटर लगता है, उसके बाद आपको इसकी आदत हो जाएगी। ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल आपके लिए फील होने वाला है। चाहो तो आप हार्ड ब्रेकिंग करो, हाई स्पीड Riding करो, या फिर बहुत ज़्यादा अगर आप ऐसे रोड में चला रहे हो जहाँ पे उबड़ खाबड़ रोड है, वहाँ पे भी इन Air Cushion Seat की वजह से आपका जो बैक है, आपका जो बट है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा ही कंफर्ट फील होगा। इसके अलावा जो रोड के शॉक्स है, जो वाइब्रेशन है, वो भी ये Air Cushion Seat बहुत हद तक कम कर जाता है। और जब आप लंबी जर्नी कर रहे हो, कंटिन्यूअस Riding कर रहे हो, लगातार बिना रोके Riding कर रहे हो, तो वहाँ पे भी ये जो Air Cushion Seat है इसका फ़र्क आपको देखने को मिलेगा। ग्रिप जो है, जो मेन सीट है उसका इसका बहुत ही बेहतर हो जाता है। तो ऐसा भी नहीं है कि राइट साइड लेफ्ट साइड अगर आप कॉर्नरिंग कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो वहाँ पर आपको इससे दिक्कत नहीं होगा। अगर आपने इसे अच्छी तरह से सेट कर दिया, अच्छी तरह से फिट कर दिया तो इसके बाद आप बहुत ही कंफर्टेबल तरीके से इन Air Cushion Seat की हेल्प से अपनी Riding को एंजॉय कर सकते हो। और लॉन्ग Riding करने में तो ये बहुत हद तक आपके काम में आएगा। तो जो अगर डाउट आपके मन में आ रहा है कि हो सकता है कि ग्रिप सही नहीं मिले या आपको बैठने में कंफर्टेबल नहीं लगे, तो जो इनके एयर सेल्स है वहाँ पे जो हवा है वो फ्लक्चुएट रहता है इन चैनल्स के हेल्प से। तो ऐसा नहीं है आपको प्रॉब्लम नहीं होगा सीटिंग में भी, Riding के वक्त भी। अगर आप किसी भी तरह का ब्रेकिंग वगैरह करो उस टाइम भी प्रॉब्लम नहीं होगा, कॉर्नरिंग करो उस टाइम भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो मैंने फील किया है ओवर the time, मैंने इतना ज़्यादा Riding किया इनके साथ, तो ये कंफर्टेबल है, सेफ है और बहुत हद तक हमारी जो Riding है इसे इंजॉयबल बना देते हैं। तो फ्रेंड जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताया था कि भाई इस ये जो Air Cushion Seat है इसे यूज़ करना नहीं करना वो तो आपके रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। आपके पास कौन सा Bike है, Scooter, आप कितनी लंबी जर्नी करते हो, कहाँ पे चलाते हो, उससे आपको बैक पेन बट पेन होता है कि नहीं होता, उसके अकॉर्डिंग आप इसे यूज़ कर सकते हो। जो मेरा एक्सपीरियंस रहा वो तो पॉजिटिव रहा, मुझे ये काफ़ी हद तक यूजफुल लगा है। जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला। अगर प्राइस की बात करें तो देखो प्राइस बहुत ज़्यादा ऑनलाइन जो फ्लक्चुएट करते रहता है, कभी कम ज़्यादा होते रहता है, तो लिंक जो बेस्ट लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ, पिन कमेंट में भी मिल जाएगा आपको, तो वहाँ पर जाकर आप इसे चेक कर सकते हो। अगर रिक्वायरमेंट आपको जरूरत लगता है तो आप इसे मंगा भी कर सकते हो, ठीक है। वैसे मेरा मकसद है इसकी जानकारी आपके साथ शेयर करना। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.